Hello friends, Khushi knitting creation में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक गर्ल्स टॉप बनाकर लेकर आई हूँ। ये हमने थोड़ा सा चेंज किया है, इसमें हमने सिर्फ गले गले पर पैटर्न डाला है, बाकी सारा हमने प्लेन बनाया है। और देखिए कितना प्यारा हमारा ये टॉप बना है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको पसंद आएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए इस वूल से हम अपना प्रोजेक्ट बनाना स्टार्ट करेंगे। और देखिए इसमें हमारा देखिए वाइट वूल है और एक इसमें देखिए इस तरह से ब्लू कलर का धागा है। इसी से हम अपना प्रोजेक्ट बनाना स्टार्ट करेंगे। और देखिए यहाँ पर हमने नाइन नंबर का क्रोशिया हुक लिया है। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर अब हम इसमें देखिए पहले लूप बनाएंगे, इस तरह से चेन बनाएंगे। एक हमारी चेन बन गई है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। देखिए दस चेन हमने बना ली है। हमें टोटल नाइन्टी सिक्स चेन बनानी है। छियानवे चेन बनाकर हम कंप्लीट करेंगे। देखिए नाइन्टी सिक्स चेन हमारी बनकर कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे देखिए इस तरह से सीधा करेंगे। देखिए इस तरह से सीधा किया है और फर्स्ट चेन के साथ हम यहाँ पर इसे स्लिप स्टिच करेंगे। देखिए इस तरह से ये देखिए हमारा बन गया है। एक दो तीन चेन लेंगे। देखिए अब हम फिर इसमें एक डबल क्रोशिया बना लिया, ये सॉरी तीन चेन बनाई है। नेक्स्ट चेन में हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, एक बार और बनाएंगे, ये दो हो गया। फिर नेक्स्ट चेन में जाएंगे हम, एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर नेक्स्ट चेन में जाएंगे हम, दो बनाएंगे। तो पूरा राउंड हम इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। एक चेन के अंदर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक चेन में हम दो बार बनाएंगे। तो राउंड कंप्लीट करेंगे इसी तरह से। ये देखिए यहाँ पर हमने एक में एक बार बनाया, पहले हमने थ्री चेन बनाई, फिर दो डबल क्रोशिया बनाया, फिर एक डबल क्रोशिया बनाया, फिर हमने दो बनाए। तो इसी तरह से राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसे यहाँ पर थर्ड चेन में ज्वाइंट करेंगे, एक दो तीन। तो इस तरह से लेंगे और थर्ड चेन में स्लिप स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमारा राउंड बना है। अब हम इसमें देखिए एक चेन लेंगे और इसे हम देखिए पीछे से, जैसे हम बैक बैक पोस्ट बनाते हैं इसी तरह से हम इस तरह से पीछे से लेंगे, बनाएंगे। एक दो तीन, तीन चेन ली है, धागा लेंगे। अब देखिए फिर से ये जितने भी डबल क्रोशिया हैं इन्हें हम सभी को बैक पोस्ट बनाकर कंप्लीट करेंगे। ये दो हो गया, फिर से बनाएंगे बैक पोस्ट, तीन, फिर से बनाएंगे तो ये पूरा राउंड हम सभी डबल क्रोशिया को बैक पोस्ट बनाएंगे इस तरह से। देखिए। देखिए इस तरह से बैक पोस्ट बनाते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके सेकंड राउंड पे आएंगे, थर्ड राउंड पे। तो यहाँ पर देखिए हम इसमें, हमने इसे थर्ड चेन में ज्वाइंट किया है। अब हम इसमें तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन। देखिए तीन चेन बनाई है। अब हम ये राउंड पफ बनाएंगे यहाँ पर। तो धागा लेंगे और ये जो पीछे वाली चेन है इसके अंदर हम पफ बनाएंगे इस तरह से। पीछे से एक बार धागा लिया, फिर से लेंगे दो, फिर से लेंगे तीन और चार। देखिए चार बार धागा लिया है, एक साथ कंप्लीट करेंगे। अब हम यहाँ पर देखिए एक चेन बनाएंगे। पफ बनाने के बाद हमने यहाँ पर एक चेन बनाई है और एक ये हमारी थ्री की चेन जो हमने बनाई थी ये है। तो अब हमने यहाँ पर बीच में चेन ली है और देखिए यहाँ पर हमने थ्री चेन बनाई थी, तो इसे हम यहाँ पर काउंट नहीं करेंगे। तो एक दो और थर्ड चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो चेन छोड़कर। देखिए इस तरह से। फिर जो हमने जहाँ पर हमने डबल क्रोशिया बनाया है इससे पीछे वाली चेन के अंदर हम फिर से पफ बनाएंगे। एक दो तीन चार, चार बार बनाया, कंप्लीट करेंगे इस तरह से। एक चेन लेंगे, फिर से हमने एक चेन ली है, धागा लेंगे और हम देखिए यहाँ पर हमने पफ बनाया है, सॉरी ये डबल क्रोशिया का चेन है। तो एक दो और तीसरी के अंदर हम फिर से डबल क्रोशिया और फिर हम यहाँ पर साथ वाली चेन में पफ बनाएंगे। एक दो तीन चार, कंप्लीट करेंगे। एक चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर एक दो चेन छोड़ेंगे और थर्ड में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर पीछे वाली चेन में हम पफ बनाएंगे। एक दो तीन चार, कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से बनाते हुए पूरा राउंड हम कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसे यहाँ पर देखिए एक चेन हमने बना ली है और जहाँ पर देखिए हमने तीन चेन बनाई थी इसे थोड़ा सा इस तरह से बाहर निकालेंगे और थर्ड चेन के साथ हम यहाँ पर स्लीव स्टिच करेंगे। देखिए इस तरह से हमने स्लीव स्टिच किया। फिर नेक्स्ट जो हमारी पफ की चेन थी यहाँ पर भी हम स्लीव स्टिच करेंगे और यहाँ पर देखिए बीच में जो हमने वन चेन की गैपिंग ली थी हम यहाँ पर लेकर आएंगे देखिए इस तरह से अब हम यहाँ पर चार चेन बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, चार चेन बनाई है। अब हम दो बार बल लेंगे और यहाँ पर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। तो देखिए इस तरह से दो बार बल लेने के बाद देखिए यहाँ पर हमारे पास चार हो गए। अब हम दो का एक करेंगे। अब हमारे पास ये तीन हो गए, फिर से हम दो का एक करेंगे। अब हमारे पास दो है तो इन दोनों का हम एक करेंगे। इस तरह से हमारा ये ट्रिपल क्रोशिया बनेगा। अब फिर से दो बार बल लेंगे और एक बार और बनाएँगे यहाँ पर। इस तरह से देखिए दो का एक किया, फिर से दो का एक किया और अब फिर से एक किया। अब दो बार बल लेंगे और नेक्स्ट पफ के बीच में जाएँगे। यहाँ पर, यहाँ पर भी हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। एक बार बनाया, दो, तीन, फिर से दो बार बल लेंगे और फिर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। फिर से दो बार बल लेंगे और हम फिर से ट्रिपल क्रोशिया। तो देखिए पूरे राउंड में हम इसी तरह से ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। दो बार बल लेंगे और फिर हम ट्रिपल क्रोशिया, दो, फिर से। तो देखिए इस तरह से बनाते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसके नेक्स्ट राउंड पे हैं। यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, पहले हम इसमें तीन चेन बनाएँगे। एक, दो, तीन चेन बनाई है। अब देखिए ये जो डबल क्रोशिया है इसमें हम बैक पोस्ट बनाएँगे। तीन चेन बना ली है, पीछे से लेंगे और इस तरह से बैक पोस्ट एक बनाया, सॉरी फिर सिंपल डबल क्रोशिया बनाना है, बैक पोस्ट धागा लेंगे, फिर नेक्स्ट में जाएँगे इस तरह से, फिर से नेक्स्ट में जाएँगे, फिर नेक्स्ट में। देखिए इस तरह से, इस तरह से हम बैक पोस्ट बनाएँगे। बनाकर पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसे यहाँ पर थर्ड चेन के साथ स्लिप स्टिच करेंगे। एक, दो, तीन। यहाँ पर हम इसे देखिए इस तरह से हमने इसे स्लिप स्टिच किया। अब देखिए तीन चेन लेंगे, एक, दो, तीन, धागा लेंगे। देखिए यहाँ पर हमने तीन चेन बनाए। नेक्स्ट में हम इसे simple sorry front post double crochet बनाएँगे। इस तरह से हमने फ्रंट पोस्ट बनाया।
देखिए फिर हम नेक्स्ट डबल क्रोशिया को हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम नेक्स्ट डबल क्रोशिया को फ्रंट पोस्ट बनाएंगे इस तरह से, फिर से हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, फिर सिंपल बनाएंगे। ये पूरी रो हम इसी तरह से कंप्लीट करेंगे, एक सिंपल डबल क्रोशिया, एक हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया, फिर से सिंपल डबल क्रोशिया, फिर फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया। तो बनाकर राउंड कंप्लीट करेंगे, एक सिंपल और एक फ्रंट पोस्ट। देखिए इस तरह से बनाकर राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके नेक्स्ट राउंड पे हैं। यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, पहले हमने इसे यहाँ पर थर्ड चेन में स्लिप स्टिच किया है, एक दो तीन चेन ली है, धागा लेंगे। देखिए ये हमने फ्रंट पोस्ट बनाया था, अब हम इसे सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हमने जो सिंपल डबल क्रोशिया बनाया था इसे हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर जो हमने सिंपल बनाया था उसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। इस राउंड में हम सिंपल डबल क्रोशिया को फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और जो फ्रंट पोस्ट बनाया था उसे हम सिंपल बनाएंगे इस तरह से। देखिए ये सिंपल है, इसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, फिर हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, फिर हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। तो इसी तरह से बनाते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसके नेक्स्ट राउंड पे यहाँ पर देखिए हमने ये दो राउंड बनाए हैं इस पैटर्न के। अब हम इसके ऊपर देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे। जो हमने देखिए ये वाले रो फर्स्ट रो बनाई थी सेम वैसे ही अब हम यहाँ पर बनाएंगे। फर्स्ट रो में हमने क्या बनाया था, पहले हमने तीन चेन ली थी, फिर नेक्स्ट चेन में हमने दो डबल क्रोशिया बनाया था, एक चेन के अंदर दो, ये हमने फर्स्ट रो में बनाया था। सेम वैसे ही अब हम ये बनाएंगे, एक चेन में एक और सेकंड चेन में दो। देखिए ये हमने एक बनाया, फिर हम सेकंड चेन में दो बार बनाएंगे, एक बार बनाया फिर से बनाएंगे दो, फिर नेक्स्ट चेन में हम एक बार बनाएंगे, फिर नेक्स्ट चेन में दो बार। तो इसी तरह से ये राउंड कंप्लीट करेंगे।
देखिए एक चेन में एक बार और सेकंड चेन में दो बार। ये हमने फ़र्स्ट रो में बनाया था, ऐसे ही सेम ऐसे ही बनाते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। इसके बाद देखिए हमने अभी ये राउंड बनाया है जिसमें हमने एक चेन के अंदर एक और एक चेन के अंदर दो बनाए हैं। अब हम ये वाला राउंड बनाएंगे। तो अब देखिए किस तरह से बनाएंगे। यहाँ पर पहले हम तीन चेन लेंगे। देखिए चेन लेने से पहले हम इसे यहाँ पर देखिए इस तरह से, इस तरह से खोलेंगे और इसके नीचे से देखिए इस तरह से क्रोशिया हुक निकालेंगे और धागा लेंगे और इन दोनों धागों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। ये हमारा एक चेन बन गई, दो और तीन, तीन चेन बन गई है, धागा लेंगे। अब देखिए आगे हम सभी डबल क्रोशिया को बैक पोस्ट बनाएंगे। सेकंड राउंड में देखिए ये हमारा सेकंड राउंड है। सेकंड राउंड में हमने हर एक डबल क्रोशिया को बैक पोस्ट बनाया था। बैक पोस्ट बनाने के बाद देखिए ये हमारे पास एक किनारी बनकर आई थी। तो सेम ऐसे ही हम देखिए इस तरह से बैक पोस्ट बनाएंगे। धागा लेंगे, फिर नेक्स्ट डबल क्रोशिया को इस तरह से हम बैक पोस्ट बनाएंगे, फिर से नेक्स्ट डबल क्रोशिया को। तो देखिए हम इस पूरे राउंड को ही बैक पोस्ट बनाकर कंप्लीट करेंगे। ये इस तरह से। देखिए इस तरह से बैक पोस्ट बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब देखिए हमने ये वाला राउंड बनाया है। इसके बाद हमने ये देखिए पफ का राउंड बनाया था, अब हम वो बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, तीन चेन ली है। अब देखिए ये जो पीछे वाली चेन है इसके अंदर हम पफ बनाएंगे। धागा लेंगे, एक दो तीन, तीन चार, चार बार हमने धागा लिया है, एक साथ इसे हम कंप्लीट करेंगे। अब हम यहाँ पर एक चेन बनाएंगे और धागा लेंगे। देखिए दो चेन स्किप करनी है, एक दो, और थर्ड चेन में हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर धागा लेंगे और हम पीछे वाली जिसमें हमने देखिए यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाया, इससे पीछे वाली चेन में हम पफ बनाएंगे। चार बार धागा लेंगे, एक बार ले लिया, दो तीन चार, चार बार लिया है, एक साथ कंप्लीट करेंगे। एक चेन लेंगे, फिर से नीचे से हम दो चेन स्किप करेंगे, एक दो, और थर्ड चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से धागा लेंगे और फिर हम जहाँ पर हमने डबल क्रोशिया बनाया इससे पीछे वाली चेन में हम पफ बनाएंगे। एक बार धागा लिया, दो तीन, चार। चार बार धागा लिया है, एक साथ कंप्लीट करेंगे, एक चेन लेंगे, फिर से धागा लेंगे और दो चेन छोड़ेंगे, एक, दो और थर्ड चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएँगे। फिर से हम जहाँ पर हमने डबल क्रोशिया बनाया, इससे पीछे वाली चेन में हम पफ बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार कंप्लीट करेंगे। इस तरह से फिर से एक चेन लेंगे और आगे बनाएँगे। तो देखिए इस तरह से बनाते हुए पूरा राउंड हम कंप्लीट करेंगे। राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर हमने एक चेन ली है। अब देखिए यहाँ पर हमें देखिए इस तरह से निकालेंगे और यहाँ पर हम चेन के अंदर से बनाकर इसमें स्लीव स्टिच करेंगे। यहाँ पर ये देखिए हमारा ज्वाइंट हो गया है। फिर से हम इसे बीच में लेकर आएंगे और इसे हम यहाँ पर स्लीव स्टिच करेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार चेन लेंगे। देखिए पफ बनाने के बाद हमने यहाँ पर ट्रिपल क्रोशिया बनाया था, तो अब हम यहाँ पर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए तीन चेन ली है, चार चेन ली है, एक, दो, तीन, चार, दो बार धागा लेंगे और हम यहाँ पर बनाएंगे। देखिए एक बार बनाया, फिर से दो धागों में से निकाला और फिर दो धागों में से निकाला। देखिए इस तरह से दो बार बन लेंगे और हम यहाँ पर बनाएंगे। एक बार बनाया, दो धागों में से निकालेंगे, फिर से दो धागों में से निकालेंगे, फिर से हम दो बार में निकालेंगे। तो ये तीन बन गया। अब फिर हम दो बार बन लेंगे और नेक्स्ट पफ में जाएंगे और यहाँ पर भी हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। अब देखिए इस राउंड में हमें हर एक पफ के बीच में तीन तीन बार ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। देखिए इस तरह से फिर से दो बार बन लेंगे और यहाँ पर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए दो बार बन लेंगे, नेक्स्ट पफ में जाएंगे और यहाँ पर हम एक, दो, तीन, दो बार बन लेंगे, फिर से एक, दो, तीन, दो बार बन लेंगे, फिर से बनाएंगे। एक बार बनाया, दो बार, तीन बार। तो देखिए इस तरह से, इस तरह से हम पूरे राउंड को कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके नेक्स्ट राउंड पे हैं। यहाँ पर देखिए हम इसे थर्ड चेन के साथ स्लीव स्टिच करेंगे, सॉरी फोर्थ चेन के साथ। यहाँ पर हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाया था तो फोर्थ चेन में एक, दो, तीन और ये हमारी फोर्थ चेन है। यहाँ पर हम इसमें सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब देखिए हम इसमें आगे कैसे बनाएंगे। यहाँ पर हम देखिए पीछे की साइड से हम क्रोशिया हुक लेंगे और इस तरह से बनाएंगे जैसे हम बैक पोस्ट बनाते हैं।
एक बार, दो, तीन तीन बार चेन ली है, धागा लेंगे। अब देखिए जितने भी हमने डबल क्रोशिया बनाया है सभी को हम बैक पोस्ट बनाएँगे। इस तरह से सभी डबल क्रोशिया को हम बैक पोस्ट तो बनाकर ये राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए सभी डबल क्रोशिया को बैक पोस्ट बनाएँगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके नेक्स्ट राउंड पे हैं। देखिए नेक्स्ट राउंड में हमने ये पैटर्न डाला था, एक सिंपल डबल क्रोशिया, एक हमने फ्रंट पोस्ट, तो अब हम वही बनाएँगे। तो यहाँ पर देखिए हम इसमें पहले तीन चेन बनाएँगे और फिर हम यहाँ पर देखिए नेक्स्ट डबल क्रोशिया को हम फ्रंट पोस्ट बनाएँगे। देखिए इस तरह से फ्रंट पोस्ट बनाया, फिर हम सिंपल बनाएँगे। देखिए इसके बाद हम फ्रंट पोस्ट बनाएँगे, फिर नेक्स्ट डबल क्रोशिया को हम सिंपल बनाएँगे, फिर हम फ्रंट पोस्ट बनाएँगे, फिर से हम सिंपल बनाएँगे। तो देखिए इस तरह से बनाते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। एक हम फ्रंट पोस्ट बनाएँगे, फिर हम एक सिंपल बनाएँगे। इस तरह से देखिए बनाते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। इसके बाद देखिए जब हम नेक्स्ट राउंड पे आएँगे तो हम उसमें जो हमने फ्रंट पोस्ट बनाया है उसे हम सिंपल बनाएँगे, जो हमने सिंपल बनाया है इसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएँगे। इस तरह से बनाकर हम ये दो रो कंप्लीट करेंगे, फिर आगे आपको बताएँगे। राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और इसका लुक कुछ इस तरह से बनकर आया है। अब देखिए हम इसके नेक्स्ट राउंड पे हैं और वो हम देखिए किस तरह से बनाएंगे। देखिए अब हम इसमें क्या करेंगे, यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे। पैटर्न की हमने यहाँ पर दो रो बनाई है, देखिए इस तरह से। अब हम यहाँ पर सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे, हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से हर एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाने के बाद हम राउंड कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हम हर एक चेन के अंदर बैक पोस्ट बनाएंगे। देखिए ये वाला, जैसे हमने ये वाले बनाए थे, और देखिए बैक पोस्ट बनाने से इस तरह से हमारे पैटर्न में एक किनारी सी बनकर आती है जो बहुत ही प्यारी लगती है। तो हम ये राउंड बनाने के बाद एक बैक पोस्ट का राउंड बनाकर कंप्लीट करेंगे, फिर आगे आपको बताएंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और इसका लुक कुछ इस तरह से आया है। और ये देखिए हमने एक बैक पोस्ट का राउंड भी बनाकर कंप्लीट किया है। अब हम इसमें आर्म होल की कटिंग करेंगे और बैक फ्रंट का पार्ट अलग करेंगे बाजू से। तो यहाँ पर देखिए हमने निशान लगाया हुआ है इसमें।
देखिए इस तरह से यहाँ पर हमने देखिए ये हमारा बैक का पार्ट है, तो इसमें हमने देखिए यहाँ पर 65 डबल क्रोशिए हमने यहाँ पर रखे हैं और फिर हमने यहाँ पर निशान लगाया है। उसके बाद बाजू के लिए हमने यहाँ पर 45 45 डबल क्रोशिया रखा है। फिर उसके बाद हमने यहाँ पर फिर से हमने 65 डबल क्रोशिया रखे हैं और फिर हमने दूसरी बाजू के लिए यहाँ पर 45 डबल क्रोशिया रखा है। इस तरह से हमने ये डबल क्रोशिया डिवाइड किया है। अब हम देखिए इसमें आगे क्या करेंगे। देखिए एक बार हम आपको काउंट करके दिखा देते हैं। तो यहाँ से हम काउंट करेंगे, जहाँ पर देखिए ये हमारा धागा है ये वाला, तो पेयर में काउंट करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस। देखिए और एक ये, तो यहाँ पर हमारे ये 65 डबल क्रोशिया है और इसी तरह से 45 हमारे यहाँ पर है बाजू में, ये 45 डबल क्रोशिया है। अब देखिए आगे हम किस तरह से बनाएंगे। यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चेन बनाई है। अब देखिए हमें इसमें कोई भी डिज़ाइन नहीं डालना है, हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये दो, तो ये हम 65 डबल क्रोशिया है, तो हम यहाँ पर 65 डबल क्रोशिया बना लेंगे दूसरी साइड के लिए। देखिए इस तरह से हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये जो हमने यहाँ पर निशान लगाया ये हमारा लास्ट का 65 डबल क्रोशिया है, यहाँ तक हम बनाकर इसे कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ पर हमने 65 डबल क्रोशिया बना लिया है। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम पांच चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच। देखिए ये चेन हम थोड़ा सा लूज़ बनाएंगे क्योंकि इसके अंदर हमें फिर डबल क्रोशिया बनाना है। पांच चेन बनाने के बाद देखिए हम इस जो हमने बाजू के 45 डबल क्रोशिया छोड़ा था इसे हम स्किप करेंगे और यहाँ पर देखिए ये वाला जो डबल क्रोशिया है यहाँ पर हम इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर हम ये राउंड इसी तरह से बनाते हुए कंप्लीट करेंगे और दूसरी साइड भी हम पांच चेन बनाकर ज्वाइंट करेंगे। देखिए इस तरह से यहाँ पर भी हम पांच डबल क्रोशिया सॉरी यहाँ तक बनाने के बाद हम पांच चेन लेंगे और फिर हम उसे यहाँ पर ज्वाइंट करेंगे। आगे आपको बताते हैं। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया था और यहाँ पर हमने देखिए पांच चेन बनाई है और जहाँ से हमने इसकी स्टार्टिंग की थी वहाँ पर हमने थर्ड चेन में स्लिप स्टिच किया है। उसके बाद हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए देखिए हम यहाँ पर आ गए हैं जहाँ पर हमने पांच डबल क्रोशिया सॉरी पांच चेन बनाई थी। तो यहाँ पर अब हम देखिए इन पांच चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए ये फर्स्ट चेन है, इसके अंदर एक डबल क्रोशिया, फिर हम दूसरी चेन के अंदर डबल क्रोशिया, फिर हम तीसरी चेन में बनाएंगे चार और ये पाँच। देखिए पांच चेन के अंदर हमने पांच डबल क्रोशिया बना लिया है। अब फिर से हम हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से हम हर एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। और देखिए बनाते हुए हम यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर भी हम पांच चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ पर हम स्लिप स्टिच करेंगे। इसमें हमें कोई भी पैटर्न नहीं डालना है, सिंपल रो बनाते हुए हम इसकी लेंथ कंप्लीट करेंगे। नीचे तक हम इसे बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं इसकी लेंथ, फिर आगे आपको दिखाएंगे। देखिए फ्रेंड्स लेंथ हमने बनाकर इसकी कंप्लीट की है और यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने इसकी लेंथ बनाई है। यहाँ पर लेंथ में हमने इसमें 24 रो बनाकर कंप्लीट की है, 24 रो बनाई है और फिर 9 रो हमने इसमें बॉर्डर की बनाई है। बॉर्डर हमने एक बैक पोस्ट और एक फ्रंट पोस्ट का बनाया है जो हम आपको आगे बनाना सिखाएंगे। और लेंथ आप अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग बनाइएगा। और तो चलिए अब हम इसमें बाजू बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये जो हमारा फर्स्ट, यहाँ पर हमने पांच चेन बनाई थी और उसके अंदर हमने एक एक डबल क्रोशिया बनाया था। तो यहाँ पर हम इस चेन में जो हमारी पांचवी चेन है इसके अंदर बनाएंगे यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर हम धागा ज्वाइंट करेंगे।
इस तरह से एक, दो, तीन चेन लेंगे और फिर हम देखिए यहाँ पर जो हमारा डबल क्रोशिया है, देखिए आपको दिखाई देगा डबल क्रोशिया, यहाँ पर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, फिर से बनाएंगे, ये दो हो गए, यहाँ पर दो हो गया। अब हम देखिए ये जो चेन है ये वाले, इस चेन को हम स्किप करेंगे। देखिए ये जो चेन दिखाई देगी आपको, इस, इसे हम स्किप करेंगे क्योंकि इसके अंदर हमारा ये डबल क्रोशिया बना हुआ है जिसमें हमने दो बार बनाए हैं। अब हम नेक्स्ट में जाएंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। हर एक चेन के अंदर हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये जितनी भी हमारी चेन दिखाई देगी इसमें हम हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए बनाते हुए हम यहाँ तक आ गए हैं। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ये देखिए हमने इस डबल क्रोशिया के अंदर दो बार डबल क्रोशिया बनाया था। यहाँ पर देखिए ये दो डबल क्रोशिया के अंदर दो बनाया था, तो यहाँ पर भी हम दो के एक डबल क्रोशिया के अंदर दो बनाएंगे। एक, दो, दो बनाया। अब देखिए यहाँ पर हमने ये जो पांच डबल क्रोशिया बनाया था तो एक के अंदर हमने धागा ज्वाइंट किया था, तो यहाँ पर हमारे पास ये चार डबल क्रोशिया बचे हुए हैं। इन चारों के अंदर हम एक एक बनाएंगे। ये देखिए एक बार बनाया, नेक्स्ट चेन में जाएंगे, एक बार बनाएंगे, फिर एक बार बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने थ्री चेन बनाई थी, तो फर्स्ट चेन के साथ, थर्ड चेन के साथ इसे हम स्लिप स्टिच करेंगे। फिर हम एक, दो, तीन चेन लेंगे। हर एक चेन के अंदर अब एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से, इस तरह से बनाते हुए हम इसमें बाजू की लेंथ कंप्लीट करेंगे। और देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जो हमने पांच डबल क्रोशिया बनाया है, हम इसकी देखिए हम इसकी पांच रो बनाने के बाद देखिए फर्स्ट रो हमने बना ली है और सेकंड रो में हम है, इसी तरह से हम इसकी टोटल पांच रो बनाएंगे। एक, दो और इस तरह से तीन, चार, पाँच बनाने के बाद जब हम छठी रो में आएंगे तो ये जो पांच डबल क्रोशिया है, इन पांच डबल क्रोशिया को हम घटाएंगे। हर बार हम एक एक रो में एक एक डबल क्रोशिया कम करते हुए जाएंगे, तो हम पांच रो में ये पांच डबल क्रोशिया कम कर देंगे। उसके बाद ये जितने भी डबल क्रोशिया हैं इन्हीं की हम लेंथ कंप्लीट करेंगे। पांच रो बनाने के बाद हम हर एक रो में एक एक डबल क्रोशिया कम करेंगे और इसकी लेंथ कंप्लीट करेंगे। तो पहले हम इसकी लेंथ कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे।
देखिए यहाँ पर हमने बाजू बनाकर कंप्लीट की है और यहाँ पर देखिए हमने ये पांच रो बनाने के बाद, देखिए यहाँ से ये देखिए पांच रो बनाने के बाद यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच रो बनाने के बाद हमने हर एक डबल हर एक रो में एक एक डबल क्रोशिया कम किया है। यहाँ तक हमने इसमें कम किया है। इसके बाद हमने देखिए ये पूरी रो हमने बाकी के जितने भी डबल क्रोशिया बचे थे उसमें हमने ये बाजू बनाकर कंप्लीट की है और यहाँ तक हमने इसकी बाजू कंप्लीट की। देखिए फ्रेंड्स, हमने बाजू की लेंथ लंबी रखी है। इसमें हमने टोटल 55 रो बनाकर कंप्लीट किए हैं। जो हम बॉर्डर के लिए बनाते हैं वो हम इसमें बॉर्डर नहीं बनाएंगे, सिंपल ऐसे ही हमने इसकी लेंथ रखी है। और यहाँ पर हम किनारे के लिए इसमें तीन चेन बनाएंगे। देखिए पहले हमने यहाँ पर ये ज्वाइंट किया है, एक चेन ली है, फिर से हम यहीं पर इसमें एक बार और सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये दो रो हो जाएंगी हमारे पास, सॉरी दो धागे आ जाएंगे। तो अब हम यहाँ पर तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, तीन चेन ली है। अब हम इन दोनों धागों को लेंगे और इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। सिंगल क्रोशिया बनाया, एक चेन हम स्किप करेंगे और नेक्स्ट चेन में जाएंगे, यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम एक दो तीन, तीन चेन ली है, फिर से हम ये दो धागे उठाएंगे और सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से फिर से एक चेन स्किप करेंगे और नेक्स्ट चेन में हम फिर से सिंगल क्रोशिया करेंगे। एक दो तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम फिर से सिंगल क्रोशिया। तो इस तरह से देखिए हम बनाते हुए ये छोटी-छोटी हम किनारे बनाएंगे। देखिए यहाँ पर इस तरह से, इस तरह से हम इसमें छोटी-छोटी किनारे बनाकर कंप्लीट करेंगे। देखिए ये बनकर हमारी कंप्लीट हो गई है। तो अब हम यहाँ पर जहाँ पे हमने स्टार्टिंग की थी, देखिए ये दो धागे हैं, इन्हीं दो धागों के फर्स्ट चेन के अंदर हम इस तरह से स्लिप स्टिच करेंगे। एक चेन लेंगे, धागे को टाइट करके कट करेंगे। देखिए इस तरह से ये हमारी किनारी बनी है और बाजू देखिए कितनी प्यारी बन रही है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर आप इसमें बॉर्डर भी बना सकते हैं, एक फ्रंट पोस्ट और एक बैक पोस्ट का, लेकिन इससे थोड़ा नया लुक आएगा, तो इसलिए हमने यहाँ पर ये किनारी बनाई है। अब हम इसी तरह से दूसरी बाजू पर बनाएंगे, वो हम बाद में बनाएंगे। तो पहले हम इस पर गला बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर हम इसमें धागा ज्वाइंट करेंगे, एक दो तीन चेन लेंगे, नेक्स्ट चेन में जाएंगे। यहाँ पर देखिए हमने 96 चेन ली थी, तो हम यहाँ पर 96 चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे हर एक चेन के अंदर। तो यहाँ पर हमारे 96 डबल क्रोशिया बनकर आएंगे। तो इस तरह से हम हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे।
देखिए इस तरह से ये हम बनाकर कंप्लीट करेंगे हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है। अब हम यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चेन ली है, धागा लेंगे। अब देखिए ये जो हमारा नेक्स्ट डबल क्रोशिया है इसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। इस तरह से फ्रंट पोस्ट बनाया, फिर से हम धागा लेंगे, नेक्स्ट डबल क्रोशिया को हम बैक पोस्ट बनाएंगे, फिर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, फिर से बैक पोस्ट। एक डबल क्रोशिया को हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और एक डबल क्रोशिया को हम बैक पोस्ट बनाएंगे। देखिए इस तरह से फिर से हम बैक पोस्ट बनाएंगे, फिर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, फिर हम बैक पोस्ट बनाएंगे, फिर हम फ्रंट पोस्ट। तो देखिए इस तरह से एक बैक पोस्ट एक फ्रंट पोस्ट बनाते हुए हम इसमें राउंड कंप्लीट करेंगे। और देखिए फिर हम ये राउंड कंप्लीट करने के बाद जब हम नेक्स्ट राउंड में आएंगे तो हमें जो जैसा दिखाई देगा, देखिए ये हमें हमने फ्रंट पोस्ट बनाया, इसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। फिर देखिए हमने ये बैक पोस्ट बनाया है तो इसे हम बैक पोस्ट बनाएंगे, फिर फ्रंट पोस्ट, फिर बैक पोस्ट। इस तरह से हम गला बनाएंगे और गले में हम चार रो बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो ये बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए एक रो हमारी ये हो गई और एक ये दो हो गई हैं। जो ये हमने सिंपल रो बनाई है इसे हम काउंट नहीं करेंगे, तो हम अगर इसे काउंट करेंगे तो ये हम पांच रो हो जाएंगी। तो एक हमने बना ली है, दूसरी पर है। इसी तरह से हम तीन रो और बना लेंगे और इसमें हम कंप्लीट करेंगे। देखिए गला हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और देखिए इसका लुक कुछ इस तरह से बनकर आया है। दोनों साइड से देखिए सेम बना है और बहुत ही प्यारा हमारा गला बना है। और बाजू पर देखिए हमने दोनों साइड किनारी कर ली है और देखिए इस तरह से बना है। आपको इसका एक बार फाइनल लुक दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, बनने के बाद इसका फाइनल लुक कुछ इस तरह से बनकर आया है। बहुत ही प्यारा हमारा ये टॉप बना है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.